तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर आज के इस नए वीडियो के अंदर आज के इस वीडियो में हम लेकर आया आपके लिए रोयल इंफिल क्लासिक 350 और इसके हम लोग सर्विस करने वाले हैं और कुछ पार्ट इसके अंदर चेंज करने वाले हैं जैसे इंजन और पूरी गाड़ी की सर्विस के लिए बार जो है और टोटल कोश्ट वह कितनी बैठने वाली है इस वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलेगा सबसे पहले गाड़ी देख लेते हैं गाड़ी है रोयल एंफिल क्लासिक 350 और सिल्वर कलर और इस गाड़ी को चल चुकी है तकरिबन 25,800 किलोमेटर तो आते हैं सबसे पहले पार्ट के ओपर वह है इसका एर फिल्टर जो आपको इसकी राइट साइड का जो पैनल है एक निकाल लेंगे तो एर फिल्टर का जो नोर्मली काम होता है वो होता है एर को फिल्टर करके अंदर बहजना यानि की मिट्टी बगेरा को जो ही है अपने अंदर समेट लेता है और अंदर जाने नहीं देता है यह इसका पुराना एर फिल्टर है यह देख लीजिए और यह जो इसके अंदर हम नया वाला एर फिल्टर इसके अंदर रिप्लेस करने वाले हैं यह इस तरी के आपको देखनों को मिलेगा दोनों के अंदर आपको फरक देखनों को दिखी रहा होगा कि यह कितना क्लीन लग और वो कितना डेस्टी लग रहा है यह माहिल एक कंपनी का है इसके अंदर हम लोग फिट करने वाले हैं इन दोनों के अंदर डिफ्रेंस देख लिए आप यह डेस्टी दिख रहा है यह क्लीन दिख रहा है तो एर फिल्टर वैसे तो आप अपनी कंडिशन के हिसाब से चेंज करने एक सर्फिस ड्रोप करके चेंज करा लें अब आते हैं इसके बॉक्स के ओपर इस बॉक्स के अंदर मिट्टी जमीवी इस लिए तो उस मिट्टी को अटाने के लिए हम पैट्रोल की सायता लेंगे और पैट्रोल से इस तरीके से इसको पूरा क्लीन करेंगे पिए यह बाद इसके अंदर कोई डेस्ट रेगी तो वो नए वाले को पर चिपक जाएगी इसको अंदर वाला है इसको भी अच्छी तरीके से क्लीन कर लेंगे यह देखिए कितनी सारी डेस्ट इसके अंदर से निकल चुकी अब यह पूरी तरीके से प्रोपर तरीके से क्लीन हो चुक कि किड़ों और चेक कर लेंगे कि बराबर सेट हो रही है नहीं हो रही है होने के बाद इसको यसके अंदर फिट कर देंगे और इस बोक्स को बंद कर देंगए यह अपना पहला काम का अब आते हैं दुसरे पाट के ऊपर वो होता है जो इसका और फिल्टर भी बला जाता है यह भी आपको राइट साइट के अंदर देखने को मिलेगा जो तीन बॉल्ड दिख रहे है इन बॉल्डों की साहरे तैसे अंदर असेंबल हवा होता है यहां से इसको इस तरीके से खॉल ले यह देखिए इस तरीके के इसके अंदर oil filter जो है वो निकलेगा इसको हम नए से replace कर देंगे क्योंकि इस सस्ता पार्ट है और इसके अंदर समझोता ठीक नहीं है यह देखिए यह वाला जो है इसका यह नया वाला oil filter है इसको लिव फिल्टर भी बोला जाता है इस वाले लिव इसके अंदर हम लोग असेंबल कर देंगे यहां से जिस तरीके से खोला था इस प्रिंग और बॉल्टों की साहे तासी जो टिका हुआ था है इसकी बाहर की वह प्लेट इसको लगाँगे उसके बाद जो इसकी जो प्लेट खोली थी तीन बोल्ट वाली वह इसके अंदर को कि डालना बहुत बड़ा काम होता है एक तरीके से इसलिए ट्रेंट टेक्निशन के पास ही अपने गाड़ी को खुलवाएं किसी आलड़े टेक्निशन के पास गड़ी को ना लेके जाएं इसके लिए किक फुलेगी ब्रेक का जो पेडल है ये नीचे होगा पूरा चेमबर जो है इस साइड का वह बाहर निकलेगा देन इसका अंदर का जो हमारा चक्का होता है चुटा वाला वह देखनों को मिलेगा तो इसके चेमबर के हमने सारे बोल्ड जो है वह को लिये लूस कर लिया है अब धीरे-धीरे किक को अंदर करेंगे किक शाफ्ट को और इस बाहर द लिखेगा इस तरीके से इसको पुरा बाहर निकाल लेंगे अब ये देखिए आपको यहां पर इसका चैनिस पोकेट का छोटा वाला चक्का दिखाई दे रहा होगा और दुसरी गारीय की इनदर बाहर ही चैनिस पोकेट डल जाता है इसका अंदर का देखी लेजे नियोग मैंगेनेटप लगिगी है लिवे मूली फिल्टर कशनेके लोक हुए हैं इसका जेन pleins से खुल गई है विसको हम चेन को निकाल देंगे इस मेंस जिए देखिए ये चेन यह पूरी तड़ी के से निकल चुकी है अब आते है इसके फ्रंट वाले इस पोकेट की चोटा वाले इस जो नट है इसको भी छेनी की सायता से ठोक कर लूस करेंगे और देन उसके बाद इसको खोल लेंगे इस तरीके से इसको चेनी की सायता से ठोक कर हम लोग उने लूस कर लिया और उसके बाद इसको खोल लिया अब इसके अंदर एक लोग और निकलेगा जो इसका लोग है वो ब बाहर इस तरीके से निकाल लें अब इसका जो नया ispokit है अब निकालेंगे यह पूरा चैन इस पोकिट मों ने मंगा लिया है इसकी प्राइस जो है 1990 रुपए के असपास के यह लोगों पड़ा आए इसके अंदर फ्रंट वाला इस पोकेट है वो इसके अंदर फिट करेंगे जिस तरीके से खोला था इसके लोग को भी पेट्रोल से साफ कर लेंगे और उसको फिट करेंगे और उसी तरीके से जिस तरीके से ठोक कर खोला था उसी तरीके से ठोक कर हम लोग लगा देंगे क्यों कि हमारे पासे सक्षाइब नहीं है जिनसे इसको फिट किया सकें शोरूम के ऊपर दूसरे तरीके से इसको हो सकता है फिट किया जाता हुग की के कि इसको तो जी खिलीन करने पेट्र hvis इसको इसके अंदर लगा देंगे है कि यह जो इसका नट है को इसके अंदर साफ करके वापस लगा देंगे छूडियां जो है इसकी वह धिना होए मैं माज़े वा McMah सकता है और अंदर का उत्र यह देखिए इसका पार्ट नंबर है चेन इस पोकेट किट और इसको अमनेकों ने खोल लिया है आगे का इस पोकेट लगा दिया है पीछे का इस पोकेट हम लोगों को देखना है इसके अंदर यह चेन आ गई है आपकी कर देखिए यह वाला इसका लोक है जिसको अमनों को ने ठोक के लगा दिया है इस पार्ट प्लग इसका क्लीन कर लेंगे साफ कर लेंगे और अगर आओ सेकता हो होगी तो इसके अंदर बलोग नया स्पार्ट प्लग चेंज कर देंगे इस तरीके से इसके वील नट को खोलेंगे चेन को लूस कर दिया था पहले ही और इस पाईयों को इसमें से निकाल लेंगे इस तरीके जा इसको पूरा लूस करके ठोक के एक्सल को बाहर निकाल लेंगे और एक्सल को बाहर निकालने के बाद इसका वील हो पूरा बाहर आ जाएगा उसके बाद इसके अंदर नया इस पोकेट जो है हम लोग फिट करेंगे यह देखिए इस तरी गिसे ठोक ग जा की ईक्सेल को पुरा बाहर निकाल देगे एं कि यह बाहर आ छुका यहका इसका यह पुराना इसके करते हैं के खुलते हैं और उसके बाद इसके इनेनया वाला इस पोकेट फिट करेंगे थोड़ा सा किलीन कर लेंगे ताकि ठीक रहे कस करके से इसको को लेंगे देखलेंगे उसकेником नाय भवले इस पोकेट लगा तो तो फिट कर देंगे इसके अंदर एक चीज़ दियान रखनी है कि आमने सामने के बोल्ट खोलने होते हैं और आमने सामने के बोल्टी इसके अंदर लगाने होते हैं यह देखी पहले इस साइट को खोला अब इसके सामने का बोल्ट खोलेंगे यह वाला और उसके बाद, फ्रेंट वाले बोल्ट ही खौलते हैं, और फ्रेंट वाले बोल्ट को ही कसते हैं, उससे ये पूरा प्रोपर तरीके से टाइट हो जाता है, ये इसका बोल्ड देख लिए जी अलग की नुमा जो बोल्ड है, ये इस तरीके के इसका बोल्ड होता है, ये नया इस तरीके से इसको आमने सामने के बोल्टों को टाइट कर देंगे जिससे यह प्रोपर तरीके से फिट हो जाए कहीं से कुछ बाल लुमा लूज भी इसके अंदर ना रहे है तो इतनी माधा पुड़ी होती है फुलट के चेंचेट को लगाने के अंदर इसलिए इसकी जो ले तो दोस्ता अगर आप यहां तक आ चुके हैं तो वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजीगा शेयर कर दीजीगा और हमारा जो चैनल है उसको सब्क्राइब कर दीजीगा वह यह सारी चीज़े एकदम स्री है इसके अंदर आपको कोई चार्ज नहीं लगने वाला है आप इसको इसके अंदर फिट करेंगे जिस तरीके से खोला था उसी तरीके से इसको हम लोग इसके अंदर फिट कर देंगे ताकि यह प्रोपर तरीके से काम कर रहे है ये दीख है ये चेन का एडिस्टों थाहें ये इसको टाइट कर देंगे जिससे चेन छो हे वह ठीक तरीके से ठाइट हो जाए प्रोपर तरीके से ठाइट हो जाए इसके अंदर अब जो new chain हम लोगों ने लिए वो new chain इसके अंदर बेठाएंगे पीछे से लेते हुए आगे वाले इस pocket से निकाल के इसको बीच के अंदर जो जो इन ड्राइव है वो इसके अंदर हम लोग लगा देंगे यहां से इस तरीके से पूरे दाते इसके अंदर बेठा देंगे और बीच के अंदर जो इसका जो हम लोगों ने chain ड्राइव जो लोग होता है उसको निकाला था वो इसके अंदर हम लोग fit कर देंगे यह देखिए पूरी chain जो इसके उपर चड़ चुकी है लेकिन chain अभी आपको lose दिख रही होगी lose इसलिए है क्यूंके chain को अभी तक हम लोगों ने tight नहीं किया है chain lock लगाने के बाद इसकी chain को हम लोग tight करें तो दोस्तों कमेंट करके जरूर बताईएगा कि अगर रोयल इंफिल्ड के किसी भी मोडिल के ओपर आपको वीडियो चीए तो वह कमेंट करके आप हम लोगों को बता सकते हैं प्रोपर तरीके से हम वीडियो बनांगे या रोयल इंफिल्ड के कुछ मोडिकेशन आप चाहते हैं कि किसी मोडिकेशन के ओपर वीडियो चीए तो वीडियो भी हम आपके लिए ले आंगे इस तरीकी से इसका जो नट है इसको इसके अंदर लगांगे उसके बाद चैन एडिजेस्टर से इसकी चैन को दीर दीर टाइट करेंगे जिससे चैन यूज किया है वहाई प्राइड ओ इंजन ओई अम लोगों इसके अंदर यूज कर रहे हैं हमलिया का यह वाला इंजन ओई स्पेशल जो है रोयल इंफील्ड जैसी गाड़ियों के लिए ही बनाया गया है यह के अंदर हम लोग इसके अंदर कीप की शायता से से इसको डाल देंगे है Is Gör Hoje इस तरी के से इसके अंदर इस वाले इंजन ओफिल कर देंगे तो ओलमौस्त ही हमारी लास्ट इस्टेत है इंजन ओफिल्ट की पाकिषी की ब्रैकिंग गगे से 6,000 km के आसपास आप करा सकते हैं और अगर जादा ही डिस्टी एरिया है गाउन के अंदर जादा गाड़ी चलती है तो थोड़ा पहले सेर्विस करा लें 4,000 km के आसपास ही उससे गाड़ी की लाइब बनी रहती है और गाड़ी ठीक चलती है यह देखिए पूरा इंजन इसके इंदर हम लोगों नेल डाल दिया है इसका झो इंजेन ओल का जुल लेवल है वो भी आपको दिखा देते हैं कि इसका इंजन ओल का लेवल जो है आपको तको कहां से चेक करना है यह जो इंजन उइल हम लोगों ने डाला है इसका इंजन उइल का गेज में दिखा देता हूं कि आपको कहां से चेक यह जो आपको दिख रहा है एक चोटा सा काच टाइप एक पार दर्शी इसके अंदर से आपको इसका गेज देखने को मिल जाएगा मैं भी गाड़ी कुछ बनाrel कटीए पीज माँ देखने को मिल गया हो आपको इसका इंजन उइल का लेवल ने जो है वो पता चल जाएगा अपको जो डिपिस्टिक है, वो लगा देंगे, और ओल्मॉस्ट गड़ी की सर्विस जो है, वो कुछे ही है!! तो दोस्तों अम्मीद करेंगे, वीडियो अब अच्छा लगा हो। तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, छीनेल को सब्क्राइब करें deliver और आपका प्यार और सपोर्ट हमें देते रहें अब आते हैं इसके खर्चे के उपर के इस गाड़ी के अंदर जो है टूटल हमारा खर्चा कितना हो गया यह सब कुछ करने के बाद इस गाड़ी के अंदर हमने जो चेंज करा है वो चेंज करा है इसके अंदर इंजिन ओई तो इंजिन ओई की कोस्ट जो है वो 950 रुपे एर फिल्टर 200 का आउइल फिल्टर 70 का चेंज से 990 का ओल लाइबर 700 का और टोटल हमारी सर्विसिंग जो हुई वो 4910 रुपे की हुई है तो दोस्तों अमीद करेंगे वीडियो आपको अच्छा लगाओ वीडियो अच्छा लगाओ तो प्लीज जू लेखन लाइक करें चैनल को सब्क्राइब करें मिलते हैं के वीडियो में तब तक के लिए न मैं सकारो